हेलो बच्चों, नवांकुर विद्यापीठ के डिजी लेसन्स में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। आइए बच्चों, आज हम कक्षा एक विषय पर्यावरण के पाठ आठ का अध्ययन करते हैं। पाठ आठ, जिसका नाम है आपसी सहयोग। आइए हम इसकी शुरुआत करते हैं। हमें माताजी पिताजी बहुत प्यार करते हैं। मेरे भाई और बहन भी मुझे बहुत प्यार करते हैं। मैं माता पिता, भाई और बहन का सम्मान करता हूँ। रोज़ प्रातः उठकर उन्हें प्रणाम करता हूँ। बच्चों, आपके मम्मी पापा भी आपको बहुत प्यार करते होंगे और आपके भाई बहन भी आपको बहुत चाहते होंगे। आप अपने माता पिता का सम्मान करते हैं? बिल्कुल, हमें बड़े लोगों का सम्मान करना चाहिए, उनको रोज़ उठकर प्रणाम करना चाहिए, उनका कहना मानना चाहिए। मेरे पिताजी अध्यापक हैं, वे विद्यालय में विद्यार्थियों को पढ़ाते हैं। माताजी घर में रहती हैं, वे भोजन बनाती हैं, कपड़े धोती हैं, वे प्रतिदिन घर की सफाई करते हैं। बच्चों, आपके पापा भी किसी के अध्यापक होंगे तो किसी के डॉक्टर, किसी के वकील, तो फिर किसी के किसान होंगे। और आपकी मम्मी घर में क्या करती हैं? घर का काम करती हैं। घर का काम जैसे खाना बनाती हैं, कपड़े धोती हैं, घर की सफाई करती हैं, झाड़ू लगाती हैं और भी आपके कई कामों को करती हैं। भैया घर के एवं बाजार के छोटे छोटे कार्य करते हैं। भैया क्या करते हैं? घर के छोटे छोटे कार्य करते हैं। जो बाजार से सामान लाना होता है उनको भैया लेकर आते हैं। बहन माता जी के काम में सहयोग करती हैं। हमारी जो बहन होती हैं वो मम्मी के काम में हेल्प करवाती हैं। मैं भी घर के काम में सहयोग करता हूँ। जब कोई बीमार होता है तो सभी मिलकर उसकी सेवा करते हैं। ये तो बहुत अच्छी बात है कि हम सभी काम में घर में सहयोग करते हैं और कोई बीमार हो जाता है तो उसकी सेवा भी करते हैं, जैसे उसको पानी देना, उसको दवाई देना और भी कई कार्य उनको करना। ये सभी कार्य हम सभी को करना चाहिए। आइए अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं।
दादाजी व दादी जी हमारे साथ रहते हैं। वे हमें अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनाते हैं। वे हमें पूर्वजों की कथा सुनाते हैं। हमें अपने पूर्वजों पर गर्व है। बच्चों, आपके दादा दादी भी आपके साथ रहते होंगे और आपको अच्छी अच्छी मीठी मीठी कहानियाँ भी सुनाते होंगे। वह कहानियाँ किसकी सुनाते हैं? पूर्वजों की। जो हमारे पहले लोग थे, उनको पूर्वज कहते हैं। उन पूर्वजों की दादा दादी कहानियाँ सुनाते हैं। छुट्टियों में हम नाना जी, नानी जी के यहाँ जाते हैं। वे हमें नए नए पकवान बनाकर खिलाते हैं नई नई जानकारियाँ भी देते हैं। वे हमें बहुत प्यार करते हैं। हम एक दूसरे को प्रेम करते हैं, जिससे आपसी सहयोग बढ़ता है। बच्चों, आप सभी भी अपने नाना नानी के घर जाते होंगे। वह आपको नए नए पकवान बनाकर खिलाते होंगे नई नई मिठाइयाँ बनाकर खिलाते होंगे और आपको अच्छी अच्छी जानकारियाँ देते होंगे। हम सबको एक दूसरे से प्रेम करना चाहिए, इसी से आपसी सहयोग की भावना बढ़ती है। हमें बड़ों का आदर करना चाहिए, उनकी सेवा करनी चाहिए। माता पिता ने हमें जन्म दिया है, वे हमारे जीवन को संवारते हैं। हम उनके अत्यंत ऋणी हैं। हाँ बच्चों, हम सभी को बड़ों का आदर करना चाहिए, उनका सम्मान करना चाहिए, अपने माता पिता की सेवा करना चाहिए। क्यों? क्योंकि उन्होंने हमको जन्म दिया है। वह हमारे जीवन को संवारने वाले हैं, हमारे जीवन को अच्छा बनाने वाले हैं। हम उनके हमेशा ऋणी रहेंगे। बच्चों, यह पाठ पूरा हो गया है। आइए अब हम इसके अभ्यास की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर एक है, हमें किनका सम्मान करना चाहिए? उत्तर होगा, हमें बड़ों का सम्मान करना चाहिए। प्रश्न दो, दादा दादी किनकी कथा सुनाते हैं? उत्तर है, दादा दादी पूर्वजों की कथा सुनाते हैं। प्रश्न तीन, घर में माताजी क्या कार्य करती हैं? उत्तर, घर में माताजी भोजन बनाती व कपड़े धोती हैं। प्रश्न नंबर चार, हम किनके ऋणी हैं? उत्तर होगा, हम माता पिता के ऋणी हैं। प्रश्न नंबर पाँच, आपसी सहयोग कब बढ़ता है? उत्तर होगा, आपसी सहयोग एक दूसरे को प्रेम करने से बढ़ता है। आइए अब हम रिक्त स्थानों की पूर्ति करते हैं।
नंबर एक, रोज प्रातः उठकर उन्हें प्रणाम करता हूँ। नंबर दो, हम उनके ऋणी हैं। नंबर तीन माता पिता ने हमें क्या दिया है? बिल्कुल ठीक, जन्म दिया है। नंबर चार, हमें अपने पूर्वजों पर गर्व है। नंबर पाँच, वे हमें अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनाते हैं। बच्चों, अब हम पाठ के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति करते हैं। नंबर वन, वे हमारे पूर्वजों की कथा सुनाते हैं। नंबर टू, वे हमें नए नए पकवान बनाकर खिलाते हैं। अरे वाह, मुंह में पानी आ ही गया। नंबर थ्री, हमें बड़ों का आदर करना चाहिए। नंबर फोर, मेरे पिताजी अध्यापक हैं। अध्यापक हमने क्यों लिखा है? क्योंकि हमको पाठ के आधार पर खाली स्थान को भरना है। ठीक है, आइए अब हम खाली, अब हम जोड़ियों की ओर बढ़ते हैं। हमको जोड़ियां मिलाना है। नंबर एक, पिताजी। पिताजी क्या हैं? अध्यापक। नंबर दो, माताजी। माताजी घर में रहती हैं। नंबर तीन, भैया। भैया बाजार जाते हैं और बाजार से सामान लेकर आते हैं। नंबर चार, पूर्वज। पूर्वजों पर हमको क्या है? गर्व है। ठीक है, अब बच्चों हम आपको घर के लिए थोड़ा सा होमवर्क भी देंगे। आपको नीचे लिखे शब्दों को तीन तीन बार लिखना है, जैसे अच्छी, प्यार, ऋणी, भैया, विद्यार्थी। तो इन सभी अक्षरों को आपको क्या करना है? इन सभी शब्दों को अपनी कॉपी पर तीन तीन बार नोट करना है, लिखना है। और एक प्रश्न और, परिवार के सदस्यों के कार्यों की सूची बनाइए। इसका मतलब होगा आपको अपने परिवार के जो सदस्य हैं, जो घर में फैमिली मेंबर्स हैं, उनके कार्यों की सूची बनाना है। वह घर में क्या-क्या काम करते हैं, जैसे आपके पापा क्या काम करते हैं, मम्मी क्या काम करती हैं, भाई बहन, दादा दादी, जो भी कोई घर में रहती हैं, वह क्या-क्या काम करती हैं, वह आपको अपनी कॉपी में नोट करना है। ठीक है बच्चों, तो हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।